आज की यह वीडियो बीए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्रों के लिए महासंग्राम रिवीजन वीडियो होने वाली है, जिन भी छात्रों की परीक्षा शिक्षा शास्त्र यानी एजुकेशन की लगी है। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। इस वीडियो में इतने जो क्वेश्चन दिए गए हैं, अगर आप इनके उत्तर तैयार करके जाते हैं तो आपको परीक्षा में पूरी सफलता मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो में इतने सारे क्वेश्चन मैंने आप सभी के लिए इंक्लूड कर दिए हैं, जो पिछले सालों में कई बार रिपीटेड है और इस बार आपकी परीक्षा में आने की संभावना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लगभग लगभग इसी वीडियो से, यानी कि इसी पीडीएफ से आप सभी की परीक्षा में प्रश्न आएँगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो चलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट करा दे रहे हैं, जो जो आपकी परीक्षा में आने की उम्मीद है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनेंगे कि मॉन्टेसरी स्कूल के बारे में क्वेश्चन आएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन फंसता है जब जब मैंने परीक्षा में मतलब पेपर देखा, एक प्रश्न फंसा है, ठीक है, परीक्षा में ध्यान रखेंगे, ओके। और अगला प्रश्न भी, ठीक है, मॉन्टेसरी स्कूल से संबंधित है, लेकिन एक क्वेश्चन आएगा तो चाहे ऊपर वाला आ जाए चाहे ये, ठीक है, आप इग्नोर भी कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, लेकिन ऊपर वाला और जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है मॉन्टेसरी के अनुसार शिक्षा के क्या उद्देश्य हैं, ठीक है। तो मॉन्टेसरी शिक्षा के अनुसार क्या उद्देश्य है जो कि आपको यहाँ पर पॉइंट वाइज करके बताया गया, तो ध्यान से सुन लीजिए। पहला उद्देश्य ये बताया गया था कि शिशु में यानी जो बच्चे होते हैं उसमें शारीरिक एवं इंद्रिया शक्तियों का स्फुरण तथा विकास करना होता है, ठीक है। दूसरा हो गया कि शिशु यानी जो बच्चे होते हैं उनका सर्वांगीण विकास करना हो गया। तीसरा हो गया कि परिस्थिति के अनुरूप ढलने की योग्यता उत्पन्न करना, ठीक है। शिशु में व्यवहारिकता के गुण उत्पन्न करना, समस्याओं का दृढ़ता से सामना करना अगर कोई प्रॉब्लम आ गई, ठीक है। तो ये कुछ मुख्य उद्देश्य होते हैं मॉन्टेसरी जो स्कूल होते हैं उसमें बताए जाते हैं, ठीक है। तो ये शिक्षा के उद्देश्य होते हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। मॉन्टेसरी स्कूल के अनुसार बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न भी कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है कि राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय में या फिर राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय में वर्तमान स्थिति का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी कई बार परीक्षा में आ चुका है, इसको भी ध्यान रखेंगे। इसका उत्तर लिखना है कि वर्तमान में राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय से संबंधित चौदह सौ उनसठ जो है शिक्षण केंद्र देश और विदेश में कार्यरत है, मतलब कुल मिला के एक हज़ार चार सौ उनसठ शिक्षण संस्थान पूरे देश भर में हैं, ठीक है। इन शिक्षण केंद्रों के द्वारा लाखों छात्र एवं छात्राएँ अध्ययन कर रहे हैं, यानी कि इसमें पढ़ाई करते हैं। इनके द्वारा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को सरल एवं प्रभावी बनाया जा रहा है। वर्तमान समय में यानी कि करंट समय जो चल रहा है, इसमें दूरसंचार के साधनों का प्रयोग के द्वारा छात्रों को प्रदान किए जाने वाला शिक्षण बोधगम्य एवं प्रभावी हो गया है। आप सभी को मालूम है कि दूरदर्शन के माध्यम से, कंप्यूटर के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से एक स्थान से रहकर दूसरे स्थान की जानकारी और एक स्थान से रहकर किसी अन्य टीचर की या फिर किसी ऑनलाइन क्लास को वो पढ़ सकता, अध्ययन कर सकता है, ठीक है। तो इस प्रकार आप कुछ इसमें लिखेंगे, ठीक है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तैयार कर लीजिएगा, ये उत्तर आपके समस्त प्रस्तुत है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि प्राथमिक शिक्षा की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो इसके बारे में लिखेंगे कि औपचारिक शिक्षा व्यवस्था के प्रथम स्तर को प्राथमिक शिक्षा कहा जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगर कोई पूछे कि भैया प्राथमिक शिक्षा किसे कहते हैं, तो आप लिखेंगे कि औपचारिक शिक्षा जो व्यवस्था होती है उसका जो प्रथम यानी कि फर्स्ट लेवल होता है उसी को हम प्राथमिक शिक्षा कहते हैं, ठीक है। बालक की जो उम्र होती है छः या सात वर्ष होने पर प्राथमिक शिक्षा प्रारंभ होती है। कब से होती है? कहीं कहीं पर पाँच वर्ष से ही शुरू हो जाती है और कहीं कहीं पर और भी कम से शुरू हो जाती है, लेकिन जो सामान्यतः लिखी पढ़ी भाषा में बोला गया है वो पाँच से छः और सात वर्ष होने पर प्राथमिक शिक्षा प्रारंभ होने होती है, ठीक है। तथा साधारणतः चौदह वर्ष की आयु होने तक चलती है। मतलब कि जिसको आप लोग प्राथमिक शिक्षा बोलते हैं वो पाँच से लेकर चौदह वर्ष तक के बीच की जो शिक्षा होती है उसको प्राथमिक शिक्षा बोलते हैं। प्राथमिक शिक्षा स्तर पर बालक किसी शिक्षा संस्था में नियमित ढंग से विद्या यानी कि अपना जो पढ़ाई है वो करता है, अध्ययन प्रारंभ कर देता है। भारतीय संविधान में चौदह वर्ष तक के सभी बालक बालिकाओं के लिए निःशुल्क यानी कि जो भारत का संविधान है, ठीक है, इसमें जो भी सरकारी यानी कि प्राथमिक विद्यालय में पढ़ते हैं वो चौदह वर्ष तक के जितने भी बच्चे हैं, जीरो से लेकर मतलब पाँचवीं क्लास चौथी क्लास से लेकर, ठीक है, ठीक है, यानी कहने का मतलब ये है कि चार या पाँच वर्ष से लेकर या फिर छः वर्ष से लेकर चौदह वर्ष के के बीच के जो बच्चे होते हैं उनको ज़रूरी शिक्षा है, उनको पढ़ाई ज़रूरी है और वो फ्री है यानी कि निःशुल्क है, ठीक है। ये अनुच्छेद में भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है उसमें ये बताया गया है, ठीक है, ये संकल्प निहित है। सन 1960 ईस्वी तक निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा के लक्ष्य को प्राप्त कर लेने की समय सीमा भी निर्धारित थी। पाँच दशक बीत जाने के बाद भी इस लक्ष्य को प्राप्त करने में कम काफ़ी दूर है। कहने का मतलब ये है कि हम दूर हैं। अभी भी बहुत सारे ऐसे एरिया हैं जिनको आप लोग रूरल एरिया, जहाँ पर बहुत ही पिछड़े लोग रहते हैं या फिर पिछड़े वर्ग के लोग रहते हैं, जहाँ पर अभी भी शिक्षा जो है वो अछूती है, मतलब वहाँ तक अभी शिक्षा पहुँच नहीं पाई है। बहुत सारे ऐसे गाँव में खास करके बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे गाँव हैं जहाँ पर अभी अभी स्कूल की फैसिलिटी नहीं है, ठीक है, या फिर है भी तो वो ना मात्र के लिए है। तो इस प्रकार अभी भी पूरी तरह ये जो अ, मतलब कि ये संकल्प लिया गया था, ये लक्ष्य लिया गया था, पूरा नहीं हो पाया। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन परीक्षा में फंसेगा, प्राथमिक शिक्षा की विशेषताएँ, प्राथमिक शिक्षा की परिभाषा, प्राथमिक शिक्षा का महत्व, इनमें से एक प्रश्न फंस जाएगा, आपके कम से कम पाँच से छः नंबर पक्के हो जाएँगे। सेम अगला प्रश्न है कि भैया प्राथमिक शिक्षा का महत्व बताइए, प्राथमिक शिक्षा क्यों जरूरी है, ठीक है, महत्व इसके बारे में बताना है, तो ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ठीक है। और अगला प्रश्न है प्राथमिक शिक्षा के उद्देश्य, ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। कहने का मतलब ये है कि जो जो मैंने आपको बताया कि प्राथमिक शिक्षा पे जुड़ा एक दो प्रश्न पक्का आएँगे, ठीक है। जैसे कि प्राथमिक शिक्षा मैंने आपको बता दिया, परिभाषा या फिर विशेषताएँ या फिर महत्व या फिर उद्देश्य। तो उद्देश्य में आप लिखेंगे कि शिक्षा के मूल आधारों की पर्याप्त जानकारी प्राप्त करना, ये होता प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य, ठीक है।
बालक के जो बच्चे होते हैं उनकी भौतिक, मानसिक, सामाजिक, भावात्मक, नैतिक तथा आध्यात्मिक आवश्यकताओं को पूरा करके उसके व्यक्तित्व का विकास करना, ये भी प्राथमिक शिक्षा का उद्देश्य होता है। बालक के प्रति देश प्रेम यानी कि देश के हित में हर कार्य करना, ठीक है, देश प्रेम करना मतलब देश से लगाव रखना, रीति रिवाज जो होते हैं आपके समाज के, जो आपके फैमिली के कल्चर होते हैं, उनके प्रति उसको इंटरेस्ट दिखाना, उसके प्रति उसको जागरूक करना, ये कुछ प्रमुख प्राथमिक शिक्षा के उद्देश्य होते हैं। और भी बहुत सारे उद्देश्य जो कि आपको पढ़ लेना है यहाँ पर, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कि शिक्षा के अभिकरण से क्या आशय है, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए प्राथमिक शिक्षा और पूर्व प्राथमिक शिक्षा, इनमें से एक क्वेश्चन फंसेगा, आप सभी को मालूम भी है, ठीक है। तो पूर्व प्राथमिक शिक्षा की अवधारणा के बारे में पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले आपको उत्तर में लिखना है कि जर्मनी के एक बहुत ही पॉपुलर और विख्यात शिक्षा शास्त्री जिनका नाम है फ्रोबेल, ठीक है, फ्रोबेल ने ब्लेंकनवर्ग नाम के गाँव में सर्वप्रथम पूर्व प्राथमिक विद्यालय की स्थापना की थी, ठीक है। इन विद्यालय में या फिर इन विद्यालयों में कम से कम चार वर्ष के बच्चे को प्रवेश यानी कि एडमिशन दिया जाता था। बीसवीं सदी के आरंभ में इटली की डॉक्टर मेरिया मॉन्टेसरी ने मॉन्टेसरी स्कूल की शुरुआत की, जिसमें दो से छः वर्ष की आयु तक के बच्चे को विभिन्न उपकरणों की सहायता से खेल-खेल में शिक्षा प्रदान की जाती है। जो मॉन्टेसरी स्कूल होते हैं उसमें क्या होता है कि बहुत छोटे बच्चे पढ़ने आते हैं, दो से छः वर्ष के बीच के, ठीक है। उसके बाद वो अगले स्कूल में एडमिशन लेते हैं। मॉन्टेसरी का मतलब ये होता है कि जो बच्चे होते हैं उनको दो से छः साल के बीच के उनको खेल-खेल में या फिर उनको कहानी के रूप में बता के, ठीक है, शिक्षा देना होता है। तो इस प्रकार इसके बारे में लिखेंगे। और फिर अगला पॉइंट यहाँ पर है कि भारत देश में सन उन्नीस सौ उनतालीस से चालीस में डॉक्टर मॉन्टेसरी का आगमन हुआ तथा उस समय की ईसाई, ठीक है, मिशनरियों द्वारा भारतीयों में पूर्व प्राथमिक शिक्षा का सूत्रपात हुआ, ठीक है। तो इस प्रकार छोटा सा परिचय आप लिखेंगे, उसके बाद पूर्व प्राथमिक शिक्षा के उद्देश्य के बारे में भी आ जाएगा, इसको भी पढ़ लेंगे, भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये सभी जो क्वेश्चन है जो मैं आपको सिलेक्ट करा दे रहा हूँ, बाकी ये पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, तो उसमें से इन सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लीजिएगा। लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो जो हम आपको बता रहे हैं उनको तैयार करेंगे, ठीक है आप, लेकिन ये इग्नोर कर दीजिएगा। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि मानव संसाधन विकास में शिक्षा का क्या योगदान है या फिर शिक्षा का क्या कंट्रीब्यूशन है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है।
अगला है क्वेश्चन कि भारतीय संविधान में उल्लेखित पाँच मानवाधिकार, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि संस्कृत के हस्तांतरण में शिक्षा किस प्रकार सहायक, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी आता कभी नहीं आता, तो आप इग्नोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, हालाँकि कई कई यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएँ 2023 और 24 के सेशन की शिक्षा शास्त्र की हो चुकी हैं, तो उसमें कई सारे क्वेश्चन भी पूछे जा चुके हैं, जैसे कि मूल्य शिक्षा की अवधारणा क्या है, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी पूछा जा चुका है कई बार परीक्षा में, इसको भी नोट कर लीजिए। कल्चर, जिसको इंग्लिश में कल्चर बोलते हैं और हिंदी में संस्कृति बोलते हैं, तो संस्कृत से आप क्या समझते हैं, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। संस्कृत, ठीक है, संस्कृति की परिभाषा बताइए, संस्कृति की विशेषताएँ बताइए, ठीक है, ये बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। देखिए संस्कृति यानी कल्चर से जुड़ा एक क्वेश्चन आएगा पक्का, वो चाहे परिभाषा आ जाए, चाहे विशेषताएँ आ जाए, चाहे उद्देश्य आ जाए, एक प्रश्न फंसेगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो बेसिक से उत्तर है, तैयार कर लीजिएगा, आपके कम से कम आठ से दस नंबर पक्के हो जाएँगे। संस्कृत के अंग ये क्वेश्चन कम आता है, बाकी ऊपर जो मैंने आपको बताया परिभाषा और उद्देश्य या फिर विशेषताएँ ये ज़्यादा आते हैं, ठीक है, ओके। सामाजिक परिवर्तन की अवधारणा, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन फंसेगा पक्का। सामाजिक परिवर्तन से जुड़ा हंड्रेड परसेंट, सामाजिक परिवर्तन किसे कहते हैं, सामाजिक परिवर्तन की विशेषताएँ, ठीक है, ये क्वेश्चन फंसेगा पक्का हंड्रेड परसेंट। औपचारिक तथा अनौपचारिक शिक्षा तथा नौपचारिक शिक्षा, इनमें से तीनों में से दो प्रश्न फंसेंगे। एक तो पक्का औपचारिक शिक्षा, दूसरी अनौपचारिक शिक्षा, ठीक है, इन दोनों में से मतलब दोनों प्रश्न ही फंसेंगे पक्का। और नौपचारिक शिक्षा एक कम आने के चांस है, तो औपचारिक शिक्षा और प्लस अनौपचारिक शिक्षा के बारे में आपको जरूर तैयार कर लेना, ठीक है, ओके। दोनों में अंतर भी पढ़ सकते हैं आप लोग। शिक्षा के लोकतांत्रिक उद्देश्य ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर जनरली कॉमन क्वेश्चन है भैया कि शिक्षा के किन्हीं पाँच कार्य बताइए। तो शिक्षा के किन्हीं पाँच कार्य के बारे में आपको लिखना। पहला विकास का कार्य होता है, सामाजिक का कार्य होता है, सांस्कृतिक का कार्य होता है, सृजनात्मक कार्य होता है, चरित्र एवं व्यक्तित्व के निर्माण का कार्य होता है। ये हैं कुछ प्रमुख शिक्षा के कार्य जिनको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि वर्तमान समय में मूल्य शिक्षा की क्या आवश्यकता है। ये हमेशा नहीं आता, कभी कदार आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। शिक्षा के किन्हीं पाँच उद्देश्य, तो आइए आप पाँचों उद्देश्य तैयार कर लेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। शिक्षा के वैयक्तिक विकास का उद्देश्य बताइए, ये भी पिछली बार आया था क्वेश्चन, ठीक है। और ये क्वेश्चन इस बार भी पूछा गया है कि शिक्षा के सामाजिक विकास के उद्देश्य बताइए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। और अगला इग्नोर कर सकते हैं, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। अगला है कि विद्या का क्या अभिप्राय है, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, और आता है तो अतिलघुत्तरे में ज़्यादा आता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। शिक्षा की दो विशेषताएं ये मैंने आपको पहले बता रखा था, एक प्रश्न फंसेगा शिक्षा की विशेषताएं, शिक्षा की परिभाषा में से, ठीक है।
गुरु की अवधारणा और प्राचीन काल के गुरु और शिष्य के बीच संबंध। पहले तो आपको गुरु की पर, गुरु की अवधारणा के बारे में पढ़ लेना है और दूसरा क्वेश्चन प्राचीन काल के जो गुरु और शिष्य थे दोनों में क्या संबंध था और उनके बीच संबंध के बारे में आपको लिखना है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार फंस चुका है, आपकी भी परीक्षा में फंसने की पूरी चांस है, ठीक है। वर्तमान शिक्षा और प्राचीन शिक्षा में अंतर, प्राचीन शिक्षा किसे कहते हैं और वर्तमान की शिक्षा किसे कहते हैं, इन दोनों के बारे में आपको तैयार कर लेना, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। बाकी ये पीडीएफ और हमारे पास एक और पीडीएफ है, इन दोनों को हम आपको टेलीग्राम व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे। तो इनमें दिए गए जो जो मैंने क्वेश्चन बताया इनको तैयार कर लेंगे तो आपके एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, टेलीग्राम व्हाट्सएप पे मिल जाएगा। कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछिए। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।